घर और किचन के काम करना हो गया है मुश्किल दोस्तों, तो tips and tricks से काम करिए ताकि काम भी आसान हो, साथ में समय की बचत हो। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो आज का जो tips and tricks है जो बहुत ही खास है, पूरा वीडियो देखिएगा। फर्स्ट आइडिया है, फर्स्ट टिप्स है वो है देखिए इस तरीके से ढक्कन को लेकर। देखिए दोस्तों, हम लोग के घर में मिठाइयाँ आती है तो उसमें ये ढक्कन दिया रहता है, तो हमें ढक्कन को बेकार समझ के नहीं फेंकना चाहिए। जैसे कि छोटी छोटी सी कटोरियाँ में अगर हम लोग सब्जी वगैरह भुंजिया कुछ भी रखें और ढकने के लिए कोई भी ढक्कन ना हो तो ये ढक्कन को यूज़ में ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहता है। देखिए हमारे घर में ये दो तीन ढक्कन इस तरीके से हम रखे हैं बना के, ताकि हमें आसानी होता है छोटे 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 से कटोरियों को ढकने के लिए। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है जैसे कि उठाने में, तो यहाँ पे इस तरीके से कोल्ड ड्रिंक के बोतल के ढक्कन से ना ये देखिए हैंडल जैसा बना दीजिए, ताकि हमें इस तरीके से ढकने में आसानी हो पकड़ के। पकड़ने वाला देखिए कितना बन गया बढ़िया से। तो यहाँ पे दो ढक्कन मेरे पास था, तो दो दो ढक्कन को हम यहाँ पे दो ढक्कन झाँकने वाला बना दिए हैं और काफ़ी अच्छा है, रहता है। छोटे छोटे से कटोरियाँ में ना अच्छे से इस तरीके से ढका भी जाता है। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। तो ऐसे ऐसे सामान को फेंका ना करिए, अपने किचन में यूज़ कीजिए, घर में यूज़ कीजिए और अपने काम को आसान बनाइए। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप्स है दोस्तों लाल मिर्च को लेकर। देखिए बरसात के टाइम में मेरा जो लाल मिर्च सूखा मिर्च होता ना है वो एकदम से मेहरा जाता है और देखेंगे ना कि भूरी टाइप का वाइट वाइट हो जाता है अंदर में। वो क्या है कि सीढ़न की वजह से वो सब हो जाता है, ठंडा के वजह से, ठंडा मौसम किए हुए रहता है बरसात में। तो यहाँ पे देखिए क्या करना है कि बरसात के टाइम में तो देखे होंगे कि धूप भी नहीं निकलता है, तो जब हम खाना बना रहे हैं गैस स्टोव पे इस तरीके से दोनों तरफ, तो ये जो स्पेस रहता है खाली, इस स्पेस पे काफ़ी जो गर्माहट आती है, खाना बनता है। तो इस तरीके से यहाँ पे लाल मिर्च को रख दीजिए ताकि मेरा गर्म हो जाए और सूख जाए लाल मिर्च, जितना भी नमी हो गया है, मेहरा गया है। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, जब भी हम लोग पॉपकॉर्न इस तरीके से बनाते हैं तो देखिए पॉपकॉर्न बनाने का भी तरीका होना चाहिए। देखिए नमक और तेल हम डाल दिए हैं और जब पॉपकॉर्न फूटने लगे तो ढक्कन को चढ़ा दीजिए और ढक्कन को चढ़ाने के बाद आंच को मीडियम कर देना है ताकि मेरा पॉपकॉर्न नीचे से तले से जले ना। और नहीं तो अगर तेज़ आंच में पॉपकॉर्न को पकाइएगा ना तो तले से ना क्या होता है कि फूटते फूटते तले वाला ना जल जाता है। तो ये आइडिया से अगर पॉपकॉर्न बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा आपका भी पॉपकॉर्न बनेगा। देखिए कितना अच्छा से बना है मेरा पॉपकॉर्न। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आइडिया है रोटी को लेकर। देखिए जब भी हम लोग हॉटपॉट में रोटी को रखते हैं तो देखे होंगे कि कपड़ा में लपेट के रखते हैं ना, तो क्या होता है कि तले नीचे जो गरम गरम हम लोग रोटियां रखते हैं तो नीचे वाला जो रोटी एक दो रोटी होता ना है तो गरम गरम की वजह से बाफ बन के पानी छोड़ देता है और हमारा रोटी दो फूल जाता है और फूल जाता है, रोटी ख़राब हो जाता है, उसे खा भी नहीं पाते हैं। तो जब भी आप लोग रोटी पका रहे हैं दोस्तों तो सबसे पहले कपड़े तवेल को रखने के पहले ना पेपर एक बिछा दीजिए। जितना भी जैसा कि गर्म के रोटी के कारण जो बाफ बनेगा, पानी बनेगा ना, तो सारा पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा और रोटी एक भी नहीं फूलेगा। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। आज हम देखिए मिक्सर से हम लहसुन छीलना बताएंगे और बहुत ही आसानी से एकदम मिनटों में ढेरों लहसुन छील के रख दीजिएगा। तो यहाँ पे ये जो हम मिक्सर ले लिए हैं दोस्तों, तो ये बिस्कर में हमें लहसुन को इस तरीके से डाल लेना है। थोड़ा सा बिस्कर मेरा छोटा है और इस तरीके से ना गैस जला के थोड़ा सा इसको नरम कर लेना है, छिलके को जला के, ज़्यादा नहीं जलाना है, बस इसका हल्का हल्का ऊपर से ना धाह लग जाए जो ताकि जो छिलका है ना वो जल जाए। तो क्या होता है कि इसका छिलका नरम पड़ जाता है और इस तरीके से ना बहुत सारा लहसुन छील के एकदम रख दीजिएगा। देखिए हल्का हल्का से इसको हम जला लिए हैं और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि लहसुन को इस प्लेट में निकाल देंगे, क्योंकि मिक्सर मेरा थोड़ा छोटा था। देखिए तोड़ तोड़ के इस तरीके से निकालेंगे क्योंकि थोड़ा सा फैल वाला रहता तो अच्छा से घुस जाता है, निकल जाता है। तो चलिए आप लोगों को लहसुन छील के दिखाते हैं और एकदम बहुत ही लहसुन, ढेरों लहसुन छील के रख दीजिएगा दोस्तों एकदम तुरंत भर में। तो ये देखिए, तो लहसुन छीलना बहुत ही मुश्किल वाला काम होता है क्योंकि लहसुन हम लोग जब लोग छीलने बैठते हैं तो नाखून भी दर्द करने लगता है और जल्दीबाजी में लहसुन नहीं छिलाता है। तो इस तरीके से इस टिप्स से अपना के और लहसुन को छीलिएगा तो आपका लहसुन भी काफ़ी एकदम से बहुत ही अच्छा छिलाएगा। तो आइडिया कैसा लगा दोस्तों लहसुन छीलने वाला, एकदम मिनटों में बहुत सारा लहसुन छील के रख दीजिएगा। आइडिया ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। देखिए कितना जल्दी में इतना सारा लहसुन हम छील के रख दिए। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। जब भी हमारे घर में कोई कंटेनर छोटा हो बड़ा हो रहता है तो ढक्कन उसका थोड़ा सा लूज रहता है तो सामान हमारा गिरने का डर होता है। तो यहाँ पे हम एक काम करेंगे कि ले लेना है सेलो टेप, जो प्लास्टिक वाला सेलो टेप होता है वो, और इसके ऊपर जो ढक्कन बंद करने वाला जो रहता है ना यहाँ पे, इसमें एक दो राउंड इस तरीके से टेप को लगा लेना है ताकि मेरा जो लूज हो रहा है ढक्कन वो टाइटली अच्छा से बंद होने लगता है। और अगर ज़्यादा लूज हो रहा है ना तो दो तीन दो तीन राउंड घुमाइएगा तो बहुत ही अच्छा से ढक्कन टाइटली बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा ज़्यादा लूज नहीं हो रहा था, सिर्फ थोड़ा सा लूज हो रहा था। तो देखिए इस तरीके से हम टेप को, सेलो टेप को लगा एक राउंड घुमा लिए हैं और अब ढक्कन बंद करके आप लोगों को दिखाते हैं।
तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से बहुत ही अच्छा हो गया, बढ़िया अच्छा से साट देना है। और देखिए कितना अच्छा से ढक्कन मेरा बंद होगा ना, एकदम टाइटली बंद होगा। टाइटली बंद होने से क्या होता है कि हवा भी पास नहीं होता है तो सामान भी ख़राब होने का डर नहीं होता है। नहीं तो हवा वगैरह लग जाने से ना सामान ख़राब होने का डर होता है। आइडिया अच्छा लगा तो
आज का tips and trick कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का लगा हो वीडियो, तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा, शेयर करके सपोर्ट कीजिएगा और न्यू तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।